हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ कर्म से रिलेटेड, मैं बोलता हूँ कि कर्मों का फल मिलता है, या फिर मैं ईश्वर में आस्था का कोई वीडियो बनाता हूँ, तो एक कमेंट बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और वो होता है कि क्या सच में सर भगवान होते हैं क्या, है ना, इस प्रकार का। तो देखो, भगवान तो मैंने भी नहीं देखे और इस धरती पे किसी ने भी नहीं देखे, है ना। लेकिन एक चीज़ हम एक एक बारे में बात करते हैं कि मुझे ये बताओ कि आज जैसे अपना जीवन है, है ना, जैसे जो आप देख रहे हैं वीडियो में, है ना, अपना एक जीवन है ये, कम से कम जितने भी साल समय का मिला होगा, अब हमें भी नहीं पता, है ना, सत्तर अस्सी नब्बे सौ जितने का भी मिला होगा, पर इस पूरे जीवन में अगर वास्तविकता में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा सुख जो आदमी को मिलता है, आदमी को चाहिए क्या? पहली बात तो क्या किसी को दुख चाहिए क्या? नहीं चाहिए ना। सब किसके पीछे भाग रहे हैं? सब सुख के पीछे भाग रहे हैं कि मुझे थोड़ा सा सुख मिल जाए, है ना। सुख का मतलब क्या? सुख का मतलब पैसा, धन संपत्ति, ये तो है ही सही, लेकिन वास्तविक जो सुख होता है वो होता है मानसिक सुख। अगर किसी व्यक्ति को मन के अंदर शांति है, है ना, तो उसके पास अगर पैसे नहीं भी होंगे ना तो भी उसका जीवन बहुत बढ़िया रहेगा, मस्त है, कोई टेंशन नहीं, बढ़िया नींद आ रही है, मतलब सोया और नींद आ गई, है ना, खाना खा रहा है तो उसमें आनंद ले रहा है। और एक वो जिसके अंदर मानसिक शांति नहीं है तो वो अच्छा भोजन भी होगा तो उसको भी वो फील नहीं कर पाएगा, वो अच्छा बिस्तर होगा नींद नहीं ले पाएगा। तो अगर हम देखें तो वास्तविकता में कि जो इंसान भाग रहा है वो भाग रहा है सुख के पीछे कि मुझे थोड़ा सा आनंद प्राप्त हो जाए, है ना, आनंद। एक तो पैसे का पूरा घर भरा है पर मन में मतलब आनंद नहीं आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है, क्या करें यार इस पर। बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनके पास बहुत पैसा है, सब कुछ है, लेकिन उनके मन में है डर। तो अब हम बात करते हैं सर भगवान है कि नहीं है। तो अब देखो, भगवान तो मैंने भी नहीं देखे और किसी ने भी नहीं देखे, लेकिन एक बात है कि जब हम स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाते हैं, भगवान की तरफ जाते हैं, है ना, जैसे कि मैं आपको बताऊं कि मैं जब मेरे शुरुआती दौर में पहले जैसे इमेच्योरिटी थी तो दोस्त भी बहुत ज़्यादा थे और हम कुछ भी उल्टे सीधे काम करते थे, गलत काम भी करते थे, है ना, बहुत सारी चीज़ें गलत करते थे। उस वो क्यों करते थे? क्योंकि ज्ञान नहीं था, पता नहीं था कि ऐसा कोई कर्म होता है उसका फल मिलता है, बस उस समय था और मज़ा आ रहा है बस करो। लेकिन जैसे जैसे मैच्योर हुए तो उस समय कुछ चीज़ें ऐसी हुई कि ज़बरदस्ती जैसे depression हो रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, सब कुछ होते हुए भी अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब सब बढ़िया है ना, लेकिन फिर भी अच्छा नहीं लग रहा है, मन परेशान कर रहा है, यार ये क्या हो रहा है, नींद नहीं आ रही है, है ना। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे सुसाइडल थॉट आ रहे हैं, मेरे खुद के भी आते थे पहले, है ना, बिना वजह, मतलब ऐसा कोई वजह नहीं थी कि कोई खास वजह हो उसकी, बस बेवजह परेशान दिमाग, क्योंकि दिमाग भारी भारी रहता था और डिप्रेस था बहुत समय से, तो ऐसा मन करता था कि यार जाने में ही फ़ायदा है ऊपर, यहाँ तो ऐसा कुछ रखा नहीं है, है ना। तो ऐसे में क्या होता है ना कि अगर आपने ये मान लिया है कि भगवान नहीं है फॉर एग्जाम्पल।
तो ऐसे में क्या करोगे आप, बहुत कुछ गलत कर्म करोगे, आपकी संगत वैसी हो जाएगी, है ना, लोग आपको ऐसे मिलेंगे। और इससे क्या होगा कि एक चीज़ तो निश्चित है कि भगवान या जो भी हैं, है ना, एक दिव्य शक्ति, तो उन्होंने एक सॉफ्टवेयर तो तैयार कर रखा है, और वो सॉफ्टवेयर ऐसा है कि जैसे आप कर्म करेंगे वैसे आपको फल मिलेगा। और ये बात की गहराई आपको तभी लगेगी जब आप स्पिरिचुअलिटी में आएंगे, जब आप भगवान को मानेंगे। देखो, जो व्यक्ति भगवान को मानता है और जो नहीं मानता, दोनों के बारे में बताता हूँ। एक व्यक्ति का सामान्य जीवन चल रहा है, ये भी और ये भी। अब ये व्यक्ति वो है जो भगवान में मानने लगा, तो जब ये भगवान में मानेगा तो कम से कम ये कई ऐसे गलत काम करने से रुक जाएगा। अरे यार ये नहीं करता हूँ, अरे मुझे उसे याद तो आएगा ना एटलीस्ट कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, है ना। वो कहीं जाके सत्संग में बैठेगा तो सत्संग में बात चल रही है कि प्रातःकाल उठ के रघुनाथा माता पिता गुरु ना वही माथा, कि जब भी भगवान राम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले अपने माता पिता गुरु का चरण वंदन करते हैं। तो एकदम मेरे दिमाग में बैठी, मैंने कहा हाँ यार करना चाहिए, मैं भी उठने लगा, उठते ही माता पिता, है ना, तो कम से कम उससे मेरे अंदर थोड़ी सी अच्छी बुद्धि आ रही है कि यार मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, पॉजिटिविटी आ रही है अंदर, है ना। फिर उसके बाद में फिर कहीं उस सत्संग में बैठे, फिर वहाँ सुनने को मिला कि भैया निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहे कपट छल छिद्र न भावा। ये बात सुनी तो क्या बात पता चली कि भगवान कहते हैं कि मुझे वही व्यक्ति प्रिय होता है जिसका मन निर्मल होता है, जो छल कपट नहीं करता है। तो मैं जैसे पहले छल कपट कर रहा था, कहीं से कुछ चुरा लिया, किसी को पता नहीं चला, किसी किसी दुकान पे गए तो वहाँ पे ऐसा हुआ कि मान लो अपने पैसे बने थे साठ, उसको पचास पकड़ा और उसने डाल लिए गले में, तो अपन वाह चलो दस बचे। ये क्या है? ये छल कपट है, धोखा है, है ना। तो जब ये बात पता चली तो अगर कहीं गलती भी होती है, एक बार अभी थोड़े समय पहले मैं एक जगह गया तो वहाँ पे क्या हुआ कि उसने मुझे गिनती में सौ रुपये ज़्यादा दे दिए, मेरे पिताजी भी पास में खड़े थे, तो सौ रुपये ज़्यादा दे दिए। तो मैंने गिने, मैंने कहा भैया सौ रुपये आपने ज़्यादा दे दिए, तो उसको वापस पकड़ा दिया। अब मैं चाहता तो वहाँ से वो लेके निकल सकता था, पर चूंकि मैंने वो बात सुनी तो वो एक गलत कर्म करने से बचा। क्योंकि ऐसा नहीं है कि वो सौ रुपये मेरे पास ज़्यादा आ गए तो मेरे हो गए, मेरे तो हो ही नहीं सकते कभी ज़िंदगी में, वो तो किसी भी रूप में चले जाएंगे। और वो जाते भी ऐसे हैं कि जैसे मान लो आपने किसी के इस तरीके से सौ रुपये ले भी लिए, मतलब यहाँ पर आप है ना चतुराई नहीं कर सकते। जो सॉफ्टवेयर है ना उसमें हर चीज़ एंट्री हो रही है, हर चीज़ का रिटर्न आपको मिलेगा। तो वो सौ रुपये ऐसे जाएंगे कि कहीं थोड़ी सी कुछ सर्दी जुकाम भी होगा, दवाई गोली भी लाएंगे डॉक्टर से, ठीक है, और सौ की जगह दो सौ जाएंगे, तो उसमें एक तो दो सौ गए, डबल पैसा भी गया, प्लस शरीर को भी नुकसान हुआ, है ना। तो इसलिए ये चीज़ें सीखने को मिलती है। फिर इसके बाद में और भी कई सारी चीज़ें है ना, जैसे विनाश काले विपरीत बुद्धि, ऐसी बातें हमको ग्रंथों में सुनने को मिलती है, है ना। फिर उसके बाद में सौभाग्य ने सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है, ये हमको सुनने को मिलता है। मतलब अगर कभी कोई आज परेशानी है तो आप ऐसा मत सोचना कि ये हमेशा रहेगी, ये एक समय में चली जाएगी। तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है कि चलो यार, है ना, बहुत कुछ अच्छी अच्छी बातें हमको सुनने को मिलती है। और जैसे ही हम भगवान की तरफ जाने लगते हैं और जैसे ही हम सरेंडर कर देते हैं भगवान को, जैसे कि हम कोई भी डायरी लाते हैं तो उसका पहला पेज छोड़ते हैं भगवान के नाम, अरे अपन ने तो पूरी ज़िंदगी छोड़ दी है कि भैया अब आप ही देख लेना। और जब जब आप छोड़ेंगे, जैसे कि पहले जब शुरुआती दौर में मैं मैं करता था कि मेरा, मैं, मैंने ये कर दिया, है ना। अब अब मैं ये नहीं बोलता मैं, क्योंकि मुझे पता है कि मैं नहीं हूँ, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब मैं कर रहा था तो कुछ हुआ नहीं। लेकिन जैसे ही हमने ईश्वर के ऊपर छोड़ा कि अब आप ही देख लेना, अब मेरे से नहीं बन रहा है, और वास्तव में ये सत्य घटना बता रहा हूँ। मैं शुरुआती दौर में पाँच छः साल तक बहुत मेहनत करी, दौड़ा इधर उधर उधर उधर, पर ऐसा कोई खास हुआ नहीं। फिर मुझे कोई मिला, बोले कि बेटा कोई भी काम करो ना तो उसको भगवान का काम मान के करो कि ये मैं भगवान का काम कर रहा हूँ। तो जब मैं पढ़ा था, पढ़ाने मतलब उस समय पढ़ा ही रहा था, पर ज़्यादा इनकम नहीं होती थी। फिर मैंने मन ही मन मैंने कहा भगवान देखो आपका काम कर रहा हूँ, मेरा तो काम है नहीं, आप देख लेना। अपने आप बच्चे ज़्यादा बढ़ने लगे, अपने आप पैसा ज़्यादा आने लगा, तो उससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है, विश्वास बढ़ता है, है ना। गलत काम व्यक्ति करता नहीं है, है ना। आ, लोगों उसके मन के अंदर अच्छे भाव आते हैं, है ना, किसी की मदद कर देता है। तो एक फ़ायदा तो ये कि मन शुद्ध होता है, विचार शुद्ध होते हैं, है ना। दूसरी बात ये कि कई अच्छे अच्छे कर्म इसी दौरान बना लेता है, तो धीरे धीरे बूंद बूंद से घड़ा बढ़ता है, उसका prarabdh अच्छा बनता है और आगे उसको कई सारी अच्छी अच्छी चीज़ें मिलने लगती है। तो ये तो वो हो गया जो भगवान में विश्वास करता है। अब भगवान है कि नहीं ये तो मुझे भी नहीं पता, पर विश्वास करने में ये फ़ायदा। एक दूसरा व्यक्ति जो नहीं विश्वास करता है तो उसका आधा समय तो इसमें निकल जाएगा <laughs> कि जैसे कि किसी को देखेगा कोई पूजा पाठ कर रहा है तो उसके पंद्रह बीस मिनट ख़राब हो जाएंगे, कैसे अरे क्या लोग पूजा पाठ करते रहते हैं, अरे कोई भगवान होते हैं क्या, अरे ऐसा वैसा। अब वो थोड़ा आगे चला, फिर उसको कोई उधर से जल का लोटा लेते हुए मिल जाएगा, फिर उसको देख के फिर उसकी आत्मा परेशान। ऐसा होता है। जैसे जो व्यक्ति भगवान को नहीं मान, एक तो वो होता है नहीं मानता है तो उसको किसी से कोई मतलब नहीं है, वो अलग है। लेकिन एक वो जिसको सबसे मतलब है, तो वो क्या करेगा, जैसे कोई देखा किसी ने जो है कहीं बैठा हुआ आदमी राम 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 कर रहा है, तो उसको देख के क्या है क्या है बेवकूफ़ लोग हैं यार, हैं कोई भगवान होते हैं क्या, भगवान होते तो ऐसे करते। अब उसके फिर दस पंद्रह मिनट ख़राब हो गए। ऐसे करते करते उसका जो पूरा दिन है ना, ये केवल एनालिसिस में निकल जाता है, है ना, मतलब दूसरों का एनालिसिस करना। इधर ये आदमी क्या कर रहा था, ये आदमी अच्छी बातें कर रहा है, किसी की मदद कर रहा है, है ना, कुछ अच्छा सुन रहा है, सत्संग सुन रहा है, ठीक है, विश्वास इसका बढ़ रहा है, कॉन्फिडेंस इसका बढ़ रहा है। इधर ये वाला, इसका पूरा समय इसमें निकल रहा है कि अरे अरे क्या तुम करते रहते हो, कुछ नहीं है, अरे, क्योंकि उसको सबको बताना पड़ेगा, सबको समझाना पड़ेगा। अच्छा ये किसी को समझा नहीं रहा है कि भैया तुम मानो, ये मान रहा है तो इसको लग रहा है सब मान रहे हैं, और माने नहीं माने कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन दूसरा जो व्यक्ति है उसका पूरा समय न तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ पा रहा, उसके अंदर वो हेटर आ रहा, वो अंदर से मतलब अंदर ही अंदर घृणा आ रही है लोगों के प्रति, वो अलग है।
काम, अब जैसे व्यक्ति भगवान को नहीं मानेगा तो वो क्या करेगा, अरे कुछ नहीं होता है, करो मज़े करो, ज़िंदगी एक बार मिली है, बार बार थोड़ी मिली है, है ना। इधर वाला व्यक्ति है वो किसी के सामने गलत नज़र से नहीं देखेगा, क्योंकि ग्रंथों में लिखा है, है ना, कि किसी भी व्यक्ति, किसी के भी सामने गलत दृष्टि नहीं डालना। इधर ये अरे कुछ नहीं होता है, ज़िंदगी एक बार मिली है, भगवान ने ये चीज़ बनाई क्यों, है ना। ऐसे लोग क्या बोलते हैं कि अगर ऐसा है तो भगवान ने ये बनाया क्यों। तो अब आप देखो इस व्यक्ति के कितने गलत कर्म भी बन रहे हैं, मन भी शांत नहीं हो रहा है और पैसे की तरफ भी ध्यान नहीं जा रहा है, धन संपत्ति की तरफ। और इसके मन में क्या है कि मैं बढ़िया काम कर रहा हूँ, मेरे पास अच्छा पैसा आएगा। तो है नहीं है ये बात तो अलग करो, पर सबसे बड़ी बात कि मानने में फ़ायदे कितने, नहीं मानने में नुकसान ही नुकसान है। तो अगर ऐसा है तो मैं तो इस राह पे चलूँगा, स्वाभाविक सी बात है। तो अब इसमें यह है कि सर किसको माने, जो बचपन से आप जिनको मान रहे हैं, जिस भी, जिनको भी आप मानते हैं, आपके घर में जो भी आपको सिखाया गया है ना, बस उनको मानिए। ऐसा नहीं कि मैं बोल रहा हूँ कि ये सही वो सही, सही गलत भी कभी नहीं करना है ना। जो जो कर रहा है करते रहो, सब बढ़िया, और सब बढ़िया ही है। रास्ता मतलब रास्ता अलग अलग है, मंजिल तो एक ही जगह पहुँच रही है। यहाँ से मुझे बॉम्बे जाना है, यहाँ से दस रास्ते हैं। तो मान लो कोई यूँ होके गया तो मैं उसको ये बोलूँगा कि तू गलत है भैया, पहुँचेगा तो बॉम्बे ही ना, कैसे भी जाएगा, कहीं से भी होके जा रहा है आदमी पहुँचेगा बॉम्बे। मतलब जाना हम सबको एक ही जगह है, बस रास्ते अलग अलग है। तो जो रास्ता आपको बचपन से आपके घर वालों ने बताया है बस उस पर चलते रहो, है ना, आप पहुँच जाओगे। और मंजिल, जो मंजिल तो सबको मिलेगी, मंजिलें तो मिल ही जाएगी भटकते हुए ही सही, लेकिन जो सफ़र का आनंद आएगा ना, तो वो उसकी बात होती है, सफ़र के आनंद की, है ना। जैसे हम कहीं जाते हैं, हमारे घर के पास में भी मंदिर है, लेकिन हम जाते हैं दो सौ किलोमीटर दूर। क्यों? क्योंकि वहाँ रास्ते में खाएंगे पिएंगे, ऐश करेंगे, है ना, गाने गाएंगे, गाने सुनेंगे, भजन कीर्तन करेंगे, तो वो उसका आनंद है। रास्ते में उतर के भुट्टा खाएंगे, चाय पिएंगे। नहीं तो मंदिर तो पास में भी था, पर तीन सौ किलोमीटर क्यों गए? क्योंकि सफ़र, सफ़र का आनंद। तो इसलिए अगर आपको जीवन मिला है और आपको लगता है, एक और चीज़ बताता हूँ लास्ट में, आपको अगर इधर आनंद मिल रहा है, जैसे नहीं मानने में ज़्यादा आनंद की प्राप्ति हो रही है, तो फिर आप ये करिए, क्योंकि मेन चीज़ तो है आनंद, आनंद मिलना चाहिए। और जिसको लग रहा है कि यार मैं जब भगवान की तरफ जाता हूँ तो मुझे सुकून मिलता है, मुझे अच्छा लगता है, मुझे बातें सुनने में बड़ा मज़ा आता है, मुझे भजन सुनने में मज़ा आता है, है ना, मुझे ग्रंथ पढ़ने में अच्छा लगता है, अच्छी किताबें पढ़ने में अच्छा लगता है, तो फिर इधर, इधर जाइए। किसी को ऐसा लगता है मुझे नहीं मानने में ज़्यादा आनंद आता है, तो फिर आपको इधर चलना चाहिए। तो कुल मिला के बात यह है कि आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, आपके मन की शांति, वो कहाँ मिल रही है वो देख लो। तो भगवान होते हैं नहीं होते हैं तो मैंने भी नहीं देखे, लेकिन जब हम भगवान की तरफ जाते हैं तो वो जब वो हाथ पकड़ते हैं ना, तो आपका काम अपने आप होने लगता है, है ना, क्योंकि आपका मन शुद्ध हो जाता है, आपके कर्म अच्छे हो जाते हैं, आपकी बुद्धि शुद्ध हो जाती है। और वास्तव में आप यकीन मानिए फ़र्क पड़ता है। ये मैंने महसूस किया है। मतलब पहले मैं जब मैं मैं करता था कुछ नहीं होता था, जब जब से मैं आ-, आज ये वीडियो बना रहा हूँ, तो वीडियो बनाने से पहले मैंने क्या कहा, मैंने कहा भगवान आपका काम कर रहा हूँ, आप देख लेना। तो वो देखते हैं, वो देखेंगे ही देखेंगे, और बढ़िया देखते हैं, है ना। हाँ, तो ऐसा बात है। तो आपको इस बात में क्या सच्चाई लगती है कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। जैसा भी है, मैंने मेरा जो मत था इस बारे में वो रख दिया है, है ना, क्योंकि इस तरफ जाने में सुकून मिलता है, अच्छा लगता है। बाकी आप देख लेना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, है ना। Thank you, thank you everyone. और हाँ, मैंने अभी एक भगवत गीता की सीरीज़ चालू की है जो कि अपने काव्या के चैनल पे है, डिस्क्रिप्शन में उसका वो वीडियो की लिंक है, आप वो ज़रूर देखना। उसमें श्लोक एक, श्लोक दो, श्लोक तीन, उसका अर्थ सहित मैं आपको बता रहा हूँ, है ना। तो उस चैनल का नाम है Masti With Kavya, उस पर आप देखना, वो गुड़िया का चैनल है। तो उसमें मैंने भगवत गीता की पूरी सीरीज़ चालू की है, ठीक है। Thank you everyone, thank you so much.